सिद्ध शक्ति पीट श्री देवी तालाब मंदिर में गौ सेवा मिशन की अध्यक्ष स्वामी कृष्णानंद जी की अध्यक्षता में 19 जुलाई से 27 अगस्त तक 40 दिवस्य अखंड संकीर्तन दिन रात किया जा रहा है जिसमें सबसे पहले दोपहर चार बजे से लेकर साएं संकीर्तन एवं संत्समाज द्वारा सत्संग किया गया इस दोरान स्वामी कृष्णानंद जी ने विशेश रूप से उपस्थित होकर अपने प्रवश्णों के माध्यम से उपस्थित भक्तों का मार्ग दर्शन भी किया इस मौके पर असंख्य भक्त जन भी मौजूद रह गहु सेवा मिशन के अंदरगत ये दो संद्ध ठाकोजी का चर्चा करिए कि सवभाग्य है मेरा मा के दर्वार में माका कृपा है कि बुड़का प्रभू का स्वनाई हर्मान जी महराज कि चर्चा पे हमाब रहा है चर्चा करेंगे स्रवन करेंगे क्यों हो महराज क्योंकि भक्ती राप जी की भक्ती तम मिल सकती है जब हर्मान जी के सरण दो पिना उनकी क्रपा से भक्ती नहीं मिल सकती है क्यों प्रभू क्योंकि सेवन ही प्रभू के पास लेका कहते हैं मात का सिरी गुरु चरन सरो जरस निजमन मुपुरे शुरहार वर्नव रग वर्विमल जस जो दायक भल चार पर्म द्यालू प्रम्भा मांजगदम्भा तरिकर मालनी की किरपा कर्मों से उनीके पावने की तुस्थद देवित लावंदर में किंदनो आप हम सब पर्म्द्यालू कली पावनावगार बंतमाल सुमेरू गोस्वामिश्री तुसितास महराजी का पावन क्याली दिवसिय जैटी महामहोसर भवत रादमा महाजगदम्भा अनुष्ठान करें हमारे महापुर्ष्ठी ने मानुवता के भले के लिए जनातर धर्म संस्क्री गोव माता की रक्षा के लिए अपने जीवन में बहुत बड़े परश्ठी किये हैं वे धर्मियों के बड़े परपों भुवे सम्य संपर इन महापोच्ष्ठी मानुवता गोव माता की रक्षा करी हैं जग्द गुरु रामन अन्दाचारिय भवान श्री रामन उजाचारिय वलवाचारिय महराज समरत गुरु रामदाच जी सहव श्री गुबनंक देव महराजी कबीर महराजी रवीदास महराजी पालमीकी महराजी नाम देव महराजी सब वहाँ पुछों नहीं समय समय पर विधर्मियों के आश्रों के प्रिकोप से इस अभार्त की पावत धरा को बिचाया है चिदानंदरूपम शिवोहम शिवोहम मैं वही हूँ जो शुद्ध है चैतन्य है शाच्रत है तो यह चिंतन जीवन में कैसे आएगा जब भगवान का भजन करें क्योंकि इस कलिकाल में भजन ही एक साधन है और हम सब भाकिशाली है कि हमको इस भारत की पुन्य भूमी पर जन्म मिला है इस तरह की बरसाथ के अंदर आप लोग इस पंडाल में बैट करके जो यह कथा किर्टन श्रवन कर रहे हैं ना हम लोग तो यहां फिर भी कर रहे हैं भारत के अन्यत्र किसी भी जगा की ऐसी संस्कृति नहीं है और यदि आज वहां के लोग ऐसा कर भी रहे हैं तो वो भारत की संस्कृति का अनुगमन करते हुए यह सब कर रहे हैं उनकी संस्कृति नहीं है तो हम अपनी संस्कृति छोड रहे हैं यह सिद्ध पीठ है भगवती का यह भगवती का सिद्ध पीठ है और सिद्ध पीठ के अंदर ऐसे सिद्ध मापुरुशों के द्वारा ऐसा सुन्दर कार हो रहा है